अगर आपका मोबाइल हैंग चल रहा है या अचानक से स्लो हो गया है या फिर एड्स होने की वजह से आपके मोबाइल का एम बी डाटा ज़्यादा खर्च हो रहा है और मोबाइल की बैटरी कम रुक रही है, तो हो सकता है कि आपके मोबाइल में कोई वायरस आ गया हो। तो हमारे मोबाइल में कोई भी वायरस किन किन तरीक़ों से आता है और कैसे हम अपने मोबाइल के सभी वायरस को डिलीट कर सकते हैं, इसका पूरा तरीका मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो पहले हम बात कर लेते हैं कि हमारे मोबाइल में वायरस किन किन तरीक़ों से आते हैं। ज़्यादातर वायरस इंटरनेट से ब्राउजिंग या डाउनलोडिंग करते समय आते हैं। जैसे कि अगर आप किसी वेबसाइट से कोई मूवी या सॉन्ग डाउनलोड कर रहे हैं तो कभी-कभी उसके बैकग्राउंड में वायरस फाइल भी डाउनलोड हो जाती है, जिससे कि हमारे मोबाइल में वायरस एंटर कर जाता है, जो कि हमारे मोबाइल को हैक भी कर सकता है। या फिर कोई ऐसी एप्लीकेशन जो कि फ्री में प्ले स्टोर पर अवेलेबल नहीं है, तो उसको आप किसी वेबसाइट से डाउनलोड कर लेते हैं, तो उसके साथ ही कोई वायरस फाइल डाउनलोड होकर आपके मोबाइल में एंटर हो जाती है, जिससे कि आपका मोबाइल बहुत स्लो या बैटरी या फिर उसमें ऐड शो होने लग जाते हैं। इसके अलावा और भी कई तरीक़ों से मोबाइल में वायरस आ जाते हैं, जैसे कि हमें कोई स्पैम मेल सेंड करता है या किसी सोशल मीडिया पर कोई भी लिंक्स वगैरह सेंड करता है, तो कभी-कभी उस लिंक पर क्लिक करने से हमारे मोबाइल में वायरस आ जाता है। लेकिन कभी-कभी मोबाइल की रैम या स्टोरेज फुल होने की वजह से भी मोबाइल हैंग या स्लो हो जाता है और हमें ऐसा लगता है कि हमारे मोबाइल में कोई वायरस आ गया हो। तो अगर आप अपने मोबाइल को क्लीन करना चाहते हैं या मोबाइल में से सभी वायरस को डिलीट करना चाहते हैं, तो इसके लिए प्ले स्टोर से आपको safe security antivirus application download कर लेना है। इसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में ही मिल जाएगा। ओपन पे क्लिक करके यहाँ स्टार्ट पर क्लिक करेंगे तो ये एप्लीकेशन ओपन हो जाएगी और जितनी भी जंक फाइल आपके मोबाइल में मौजूद होंगी ये सभी को फाइंड करके यहाँ पर दिखा देगी। इसमें यहाँ पर चार ऑप्शन दिए गए हैं, जैसे कि अगर आपका मोबाइल हैंग होता है या फ़ोन की स्पीड स्लो है तो आप यहाँ बूस्ट पर क्लिक करके अपने मोबाइल की स्पीड बढ़ा सकते हैं। यहाँ पर ये आपके मोबाइल की स्पीड को काफ़ी हद तक बूस्ट कर देगा। कभी-कभी हमारे मोबाइल की स्टोरेज फुल होने की वजह से भी हमारे मोबाइल में प्रॉब्लम्स आ जाती हैं, तो आप यहाँ क्लीन पर क्लिक करेंगे और यहाँ कंटिन्यू पर क्लिक कर और यहाँ अलाउ पे क्लिक करेंगे तो ये आपके मोबाइल की सभी फाइल को इस और उसमें जितनी भी फालतू की फाइल्स होंगी उसको ये डिटेक्ट कर लेगा। आप यहाँ क्लीन पर क्लिक करेंगे तो आपके फ़ोन की सभी फालतू फाइल्स डिलीट हो जाएंगी। थर्ड, यहाँ पर थर्ड ऑप्शन दिया गया हमें एंटीवायरस का। अगर आपके मोबाइल में कोई वायरस आ गया है तो उसको डिलीट करने के लिए आप यहाँ एंटीवायरस पर क्लिक करेंगे तो आपके मोबाइल में जितने भी वायरस मौजूद होंगे उन सभी को ये स्कैन करके आपके सामने यहाँ पर ला देगा। यहाँ नीचे रिसोल्व और पर क्लिक करेंगे तो आपके मोबाइल के ये सभी वायरस को डिलीट कर देगा। इसने कोई इशू फाइंड किए हैं, अभी हम फिलहाल यहाँ नोट now पर क्लिक कर देंगे। इसने हमारे मोबाइल के सभी वायरस को डिलीट कर दिया है। साथ ही अगर आपके मोबाइल की बैटरी कम रुक रही है तो आप यहाँ सुपर पावर मोड पर क्लिक करेंगे और यहाँ सुपर पावर मोड सर्वर को इनेबल कर देंगे। जितने भी ऐप्स आपके फ़ोन की बैटरी को ज़्यादा कंज्यूम कर रहे हैं उनको ये डिटेक्ट कर लेगा और आपकी बैटरी की हेल्थ को बढ़ा देगा। अगर आपका मोबाइल यूज़ करते समय जल्दी गर्म हो जाता है तो आप इससे कुछ हद तक अपने फ़ोन को ठंडा भी कर सकते हैं। आप यहाँ फ़ोन कूलर पर क्लिक करेंगे, ये सभी एप्लीकेशन को स्कैन करेगा और आपकी बैटरी कूलर को भी स्कैन करेगा और स्क्रीन कलर को भी स्कैन करके ये आपके सी पी यू को काफ़ी हद तक ठंडा कर देगा। मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि इससे आप अपने फ़ोन को ठंडा कर सकते हैं, इससे आप कुछ टाइम के लिए अपने फ़ोन को ठंडा कर सकते हैं। इस एप्लीकेशन से आप अपने मोबाइल को क्लीन करने से या एंटीवायरस को डिलीट करने से अलावा अपने फ़ोन की किसी भी एप्लीकेशन पर लॉक लगा सकते हैं। यहाँ ऐप लॉक पर क्लिक करेंगे तो आपके फ़ोन की एप्लीकेशन आ जाएंगी। जिन पर भी आप लॉक लगाना चाहते हैं उनको इस तरह से सिलेक्ट करेंगे और लॉक पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर एक पैटर्न सिलेक्ट कर लेंगे, फिर से दोबारा उसी पैटर्न को डालेंगे और यहाँ कंफर्म पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर परमिशंस देंगे तो आपने जो भी एप्लीकेशन पर लॉक लगाकर सेट किया होगा उन पर लॉक लग जाएगा। अगर ये ऐप्स कुछ टाइम बाद आपसे प्रीमियम वर्जन ख़रीदने को कहे और आप ख़रीदना नहीं चाहते हैं तो प्ले स्टोर पर और भी काफ़ी सारी एप्लीकेशन अवेलेबल हैं जिससे आप अपने मोबाइल के वायरस को डिलीट कर सकते हैं। लेकिन कुछ एप्लीकेशन ऐसी होती हैं जो कि आपके मोबाइल में खुद से ही वायरस डालकर और उसको डिटेक्ट करके आपके सामने दिखा देती हैं, इसलिए आप सही एप्लीकेशन को सही तरीके से यूज़ करें। तो I hope video आपको काफ़ी पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया तो लाइक कीजिए, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और अगर आपके मन में कोई सवाल है तो आप हमसे कमेंट कर कर पूछ सकते हैं।